हलो एवरिवन, वेलकम बैक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि फेसिल करने के बाद हमें किन किन बातों का दिहान रखना चाहिए ताकि हमारे स्किन खराब ना हो और स्किन की गलोब बहुत अच्छे से बनी रहे जादा तर महिलाओं को पता है कि स्किन पर किश टाइप की फेसिल करवानी चाहिए ताकि आपके चेहरे की समक बरकरार रहे और साथ ही आपका चेहरा साब सुतरा दिखे लेकिन अक्सर देखा गया है कि महिलाओं फेसिल के बाद कुछ गल्तियां कर बैठती है जो उनके चेहरे पर रियाक्शन का कारण बनते हैं सबसे पहले आप थ्रेडिंग ध्याल में रखे थ्रेडिंग नहीं करवानी चाहिए हाँ फेसिल करवाने के बाद थ्रेडिंग नहीं करवानी चाहिए दरसल फेसिल करवाने के बाद स्किन बहुती सोफ्ट हो जाती है जिसी फ्रेडिंग करवाते समय कट लगने के चांसे ज़्यादा हो जाते हैं इसलिए अगर आपको थ्रेडिंग और फेशिल दोनों चीज़े करवानी है तो पहले थ्रेडिंग करवाई फेशिल करवाने के बाद वैक्सिंग नहीं करवाने चाहिए फेशिल करवाने के बाद आपकी स्किन बहुत ही कॉमल, सॉफ्ट और स्मूध हो जाती है इसलिए स्किन पर वैक्सिंग नहीं करवानी चाहिए फेशिल के बाद वैक्सिंग करवाने से तुबच्छा चिल सकती है तो वैक्सिंग नहीं करवानी चाहिए फेशिल करवाने के 4 गंटे तक साबून से भूल कर भी मूद नहीं दोना चाहिए जो भी आपने फेसिल करवाया है उसको सोखने में कम से कम चार घंटे लगते हैं इसलिए अगर आपको फेस वोस करना है तो बिल्कुल हलके पानी से छीटे मार कर आप फेस वोस कीजिए साबून का इस्तेमाल तो बिल्कुल भी ना करें फेसिल करवाने के बाद गम से कम तीन दिन दक चेहरे पर स्करब नहीं करना चाहिए फेसिल करवाने के बाद वैसे यह आपकी स्किन सॉफ्ट और सेंसिटिव हो जाती है जिसके बाद जल्दी जल्दी स्करब कराने से चेहरे पर दाने हो सकते हैं या चहरा चिल सकता है जब भी आप फेशिल करवाएं उसके एक अफ़ते बाद तक किसी भी तरह का मास चहरे पर ना लगाएं इसे फेशिल ग्लोब बिल्कुल खतम हो जाता है धूप में ना जाएं फेशिल करवाने के बाद चहरे के सभी रोमचिदर खुल जाते हैं और पोर्स बड़े हो जाते हैं चहरे पर इसका रियाक्शन हो सकता है अगर आपको बाहर जाना है तो फेश धब कर जाए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी झाल